तो आज ही सभी भाइयों को राम राम और कैसे हैं आप सभी लोग? अच्छे होंगे, मैं भी एक नंबर हूँ और आज मैं बड़े दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूँ। दिनों क्या मतलब दो तीन दिन हुए हैं, बाकी वीडियो बनाए हुए थे और बाकी सब बढ़िया है। ऐसे कुछ नहीं बना रहा था, आज अपन वीडियो बनाएँगे अपनी बाइक पे। और अभी टाइम हो रहा है चार, साढ़े चार दोपहर के तो बैठे बैठे सोच रहा था क्या करूँ, क्या नहीं करूँ तो दिमाग में कुछ आइडिया आया तो करके देखते हैं फ़िलहाल। और अभी कहीं जाके आया था तो वही कपड़े पहन रखे हैं तो जीन्स है और शर्ट है अपनी वाइट तो अभी गंदी होगी तो हो जाएगी, नीचे चप्पल है। तो बनाते हैं कुछ इसके साथ वीडियो और दिखाते हैं आपको क्या ही बनाते हैं। आज अपन देखेंगे इसको गिरा के कि इसमें एक बार गिरने के बाद देखते हैं कि क्या क्या टच होता है क्या क्या नहीं, कोई भारी नुकसान तो नहीं होगा या कुछ ऐसा डैमेज तो नहीं होगा जिससे कि पैसों का नुकसान हो और अपने कहीं घूमने जा रहे हो तो राइड कैंसिल करनी पड़ जाए या फिर अपन को टो करके लाना पड़े कुछ किसी ट्रक में या किसी जगह तो गिराते हैं एक बार, फिर देखते हैं देखिए क्या नुकसान होता है क्या नहीं। जिस हिसाब से गिरा रहा हूँ ना तो हिसाब से देखो बाइक गिरेगी नहीं कभी। मतलब जब खड़े खड़े अगर गिरेगी, अगर जिस टाइम पे आपका पैर नहीं पहुँचा या बैलेंसिंग नहीं बैठी दोनों पैरों की तो तब गिरेगी ना तो मैं उस हिसाब से गिरा रहा हूँ। ये नहीं कि आप सौ की स्पीड में गिरा रहे हो और भगा रहे हो तो तब तो टूटेगा ही यार। तो अभी वैसे गिरा के देखते हैं कि क्या डैमेज होता है और क्या नहीं। के बाद कुछ इस प्रकार दिख रही है अपनी राम प्यारी। कितनी प्यारी दिख रही है ना। आगे से दिखाता हूँ मैं कि कुछ ज़्यादा तो नहीं हुआ। ऐसा कुछ भी नहीं है, देख लो आप दूर दूर तक, नीचे से, ऊपर से, दाएँ से, बाएँ से, कुछ भी ऐसा टच नहीं हो रहा, ना लाइट वगैरह कुछ भी नहीं है, पूरा ही। और गिरने के बाद सीधा दिमाग में यह सवाल आता है कि कुछ ऐसा तो डैमेज नहीं हुआ जिससे कि अपना पैसा खर्च हो। सबसे पहले यही सवाल आता है और कुछ भी नहीं आता दिमाग में, चाहे लंबी राइड हो चाहे छोटी राइड हो, दिमाग खट दे सबसे पहले ये सवाल पूछता है, साला कुछ ऐसा डैमेज तो नहीं हो गया जिससे अपने पैसे खर्च हो। और इस हाथी को तो आप जानते हो ही यार, इसका एक इंडिकेटर भी टूट गया ना तो कम से कम ढाई तीन चार हज़ार रुपये का तो आता होगा। अभी तक अपना टूटा नहीं तो अपन को पता नहीं है, शायद आता होगा इतने का तो तीन चार हज़ार रुपये का। तो सबसे पहले दिमाग में यही आता है सवाल। सबसे पहले ये वाला पार्ट देखते हैं, जिस साइड गिरी नहीं उस साइड जो सेफ़ है पहले वो देखते हैं अपन कि क्या क्या सेफ़ है और क्या क्या नहीं। तो उस साइड गिरी है ना तो उसमें एक प्लस पॉइंट ये है, मैंने ये वाला गार्ड लगा रखा है इंजन गार्ड पे। तो ये जो फ्रेम है ना, ये पूरा फ्रेम तो कंपनी में आता है, मतलब जब आप बाइक लेते हो ना जीएसए तो ये पूरा फ्रेम देती है पीछे से लेके आगे तक। और ये वाला मैंने लगा रखा है अपने रिगाल कस्टम अपने डाकू से, ये लिखा हुआ आरसी। तो ये इतनी मजबूत है, इतनी मजबूत है जिसकी कोई हद नहीं। अगर आप साठ सत्तर की स्पीड में भी गिरोगे ना तो गारंटी है मेरी इंजन पे तो इम्पैक्ट नहीं आने देगा ये। और छोटे मोटे जैसे ये कोई पत्थर वत्थर होगा ना तो इस साइड से तो ज़रूर गिर सकता है, पर इस साइड से कुछ भी नहीं आने देगा, क्योंकि ये मैंने खुद ने महसूस किया है कि भाई कितनी भारी चीज़ है और कितनी सॉलिड चीज़ है ये। तो इस साइड तो ये बचा लेगी, मतलब उस साइड भी बचा लेगी, ये दोनों की दोनों साइड लगा हुआ है, ये दोनों साइड बॉक्सर इंजन है ना, तो इस कारण दोनों साइड ही लगा हुआ है ये। तो उस साइड दिखेगा नहीं तो मैं इस साइड दिखा रहा हूँ। तो वो अभी देखते हैं अपन नीचे, नीचे क्या क्या हो रहा है डैमेज या क्या क्या टच हो रहा है। देखो कुछ भी नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा ऐसा चीज़ जो अपन को लगे कि भाई ख़राब हो गया है, कुछ टूटेगा।
देखते हैं अपना ये वाला पार्ट जिस साइड गिरी है। अब इस साइड में सबसे पहले टच होने वाली चीज़ है, वो है जो कंपनी के साथ लाइट आती है, ये भी टच नहीं हो रही। जो अपन एक्स्ट्रा लाइट लगा रखी है वो भी टच नहीं हो रही, बड़ी वाली लाइट भी टच नहीं हो रही, ये फ्रेम भी टच नहीं हो रहा, ना ये वाला हो रहा, बैग भी थोड़ा बहुत टच हो रहा है तो भी हिल रहा है, देख लो। मतलब पूरा जो जोर पड़ रहा है ना वो इंजन पे पड़ रहा है। और इस साइड देखते हैं इस साइड कुछ भी नहीं है, ये भी पूरा लूज पड़ा है, देख लो पूरा लूज है। और सॉफ्ट मैन है इसकी, सॉफ्ट सॉफ्ट में बिल्कुल भी जोर नहीं है कहीं भी, ये देख लो पूरा ऐसे के ऐसे बिल्कुल सेफ है बाइक, आराम से। मतलब ये जो बॉक्सर इंजन है ना साला, इसका फ़ायदा भी है नुकसान भी है। फ़ायदा ये है कि और कहीं डैमेज नहीं आने देगा, पूरा ये झेल लेगा। नुकसान ये है कि बाहर है साला तो दिक्कत तो है ही यार, ऐसा तो नहीं है कि दिक्कत नहीं है, पर अपन ये जो प्लेट लगा रखी है ना ये बहुत सॉलिड चीज़ है, ये सबको लगानी चाहिए। जिसके पास B M W G S A बारह पचास है ना वो सबको लगानी चाहिए। तो अभी इसमें पेनियर नहीं लग रहे, तो अपन पेनियर लगा के देखते हैं कि पेनियर साइड में टच होते हैं या नहीं होते हैं, वो भी बॉक्सर इंजन ही झेल लेता है। तो पेनियर लगाते हैं, चलिए। लो भाई पेनियर भी लगे अपनी बाइक में। तो मैंने भी लेटा के देखी पेनियर लगा के, पर पूरा जोर इस पे आ रहा है, इस पे नहीं आ रहा। अब पेनियर लगने के बाद क्या होगा कि पूरा जो इम्पैक्ट है ना आपका वो पूरा पेनियर झेल लेगा और उस पर कुछ भी नहीं आएगा, क्योंकि वो थोड़ा अंदर रह गया, पेनियर आपके बाहर रहेंगे तो इम्पैक्ट पूरा पेनियर पे आएगा। अगर आप स्पीड में गिराते हो, स्पीड में बोले तो पचास साठ की स्पीड में देखो, तब तो ये भी डैमेज होगा, उस पर भी स्क्रेच आएगा, हो सकता है कुछ फ्रेम में भी टूट जाए। स्पीड का तो कोई मुकाबला नहीं है। स्पीड में आप सौ एक सौ बीस के अंदर अगर कुदाते हो, कहीं ठोकते हो या कुछ एक्सीडेंट होता है ना, तो पूरी बाइक भी डैमेज हो सकती है। ये है कि भाई आप जैसे लद्दाख वगैरह जाते हो और पहाड़ में चला रहे हो ना, तब इतना डैमेज नहीं होगा। अब अगर आप चलते चलते गिरते हो पचास साठ की स्पीड में या दस बीस की स्पीड में, छोटा मोटा स्क्रेच आएगा, बाकी पूरा जो इम्पैक्ट है ना या तो पेनियर झेल लेगा या आपका बॉक्सर इंजन झेल लेगा। बाकी मेजर इतना नहीं होगा कि आपके राइड कैंसिल हो जाए या आपको टो करके अपनी बाइक लानी पड़े, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से, क्योंकि मैं अभी तक मैं इस बाइक से, मतलब ये वाली जो मेरे पास पहले थी जी एस ए, उससे लगभग लगभग सात या आठ बार गिर चुका। अभी तक मेरी कभी भी राइड कैंसिल नहीं हुई, ख़राब भी हुई है, गिरी भी है, पड़ी भी है, कूदी भी है, सब कुछ मान लो आप। पेनियर भी डैमेज हुआ है, ये गार्ड भी डैमेज हुआ है, पर मेरी पूरी राइड कंप्लीट कराई है इस बाइक ने। तो अगर अपन पेनियर लगा के गिरते हैं ना, मैंने गिराई अभी, पर गिराने के बाद पूरा इम्पैक्ट उस पर आ रहा है तो पूरा जोर पड़ेगा। दस पंद्रह मिनट तक इसको मैं गिरा के नहीं रह सकता, क्योंकि उसमें थोड़ा बहुत बैंड भी आ सकता है। तो अपन क्यों बैंड करें यार, क्या मतलब है, अपने पास इकलौती है ना, अपने पास यूट्यूब से पैसा आ रहा तो अभी इसको डैमेज करें, नहीं पैसा आता तो मैं सेकंड फ्लोर से नीचे डाल देता, इसको गिरा देता, कमा लेते अपना क्या जा रहा है। तो जब पैसा आएगा तब कि तब देखेंगे, तब सेकंड फ्लोर से क्या थर्ड फ्लोर से गिरा देंगे अपन। तो अभी इसका एक वीडियो बनाते हैं सिनेमेटिक, और तब तक के लिए आप सिनेमेटिक एंजॉय करो।
तो हाँ जी, ये छोटा सा प्यारा सा वीडियो अच्छा लगा, जिसमें मैंने बताया कि Bike Girne के बाद क्या क्या डैमेज हो सकता है क्या क्या नहीं, जितना मेरे को पता था, जितना मैंने सीखा इस बाइक से, जितना मैंने समझा है, जो मैंने आपको बता दिया। बाकी आपको और अगर ऐसे वीडियो देखने हैं छोटे मोटे तो कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसके एसेसरीज़ के और वीडियो आप चाहते हो कि मैं बनाऊं तो ये भी कमेंट कर देना कि भैया आपने क्या क्या लगाया क्या क्या नहीं, तो अपन वो वीडियो भी बना देंगे। और ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर लो अपने चैनल को और कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं एक छोटे से प्यारे से वीडियो में कल फिर।